दोस्तों, हमारे चैनल द्वारा चलाई जा रही वीकली स्पोर्ट करंट अफेयर का ये Part-09 है। दोस्तों, इस वीडियो में 29 मार्च से लेकर 4 अप्रैल तक की सभी sports से संबंधित महत्वपूर्ण खबरों का समावेश है। दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को Subscribe करें। दोस्तों, एक रिक्वेस्ट है आपसे कि दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को भी ये वीडियो शेयर करें। दोस्तों, देर ना करते हुए वीडियो स्टार्ट करते हैं और आज का पहला क्वेश्चन है। दोस्तों, आज का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में आईसीसी ओडीआई बैट्समैन रैंकिंग में कौन शीर्ष पर रहा है? तो दोस्तों, आपका राइट आंसर है option number A Virat Kohli. दोस्तों, अभी हाल ही में जारी की गई आईसीसी ओडीआई बैट्समैन रैंकिंग में विराट कोहली शीर्ष स्थान पर रहे हैं। दोस्तों, अगर हम बात करें सेकंड स्थान की तो सेकंड स्थान में बाबर आजम रहे हैं और अगर हम बात करें थर्ड स्थान की तो थर्ड स्थान पर रोहित शर्मा रहे हैं। दोस्तों, इतनी सारी बातें आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, आपका क्वेश्चन है, हाल ही में 11वीं हॉकी जूनियर महिला राष्ट्र चैंपियनशिप को स्थगित किया गया है, वो कहाँ आयोजित की जानी थी? दोस्तों, आपका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी झारखंड। दोस्तों, अभी हाल ही में राष्ट्रीय हॉकी जूनियर चैंपियनशिप का आयोजन झारखंड में होने वाला था, परंतु इसे स्थगित कर दिया गया। दोस्तों, इसका कारण बताया जा रहा है कि 11 खिलाड़ियों को कोरोना पॉजिटिव पाए जाने के कारण दोस्तों अभी हाल ही में इसे स्थगित कर दिया गया। दोस्तों, यह प्रतियोगिता 3 अप्रैल से लगाकर 12 अप्रैल तक होना प्रस्तावित थी। दोस्तों, अब इसे आगे बढ़ा दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, अगला क्वेश्चन है, हाल ही में बहरीन ग्रैंड प्रिक्स 2021 किसने जीता? दोस्तों, आपका राइट आंसर है option number D Lewis Hamilton ने। दोस्तों, अभी हाल ही में लुइस हैमिल्टन ने बहरीन ग्रैंड प्रिक्स 2021 जीता है। दोस्तों, ये इनकी 96 नंबर की फार्मूला 1 जीत है। दोस्तों, आपको याद रखना है कि ये इंग्लैंड के रहने वाले हैं। दोस्तों, ये कहाँ के रहने वाले हैं? दोस्तों, लुइस हैमिल्टन ये इंग्लैंड के रहने वाले हैं। और दोस्तों, अभी हाल में ब्रिटेन की महारानी एलिजाबेथ सेकेंड ने इन्हें नाइटहुड की उपाधि दी। दोस्तों, कौन सी उपाधि इन्हें दी गई है अभी? नाइटहुड की। और किसके द्वारा दी गई है? इंग्लैंड की महारानी एलिजाबेथ द्वितीय के द्वारा इन्हें यह उपाधि दी गई है। दोस्तों, आपको याद रखना है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। दोस्तों, आपको याद रखना है कि ये जो माइकल शूमाकर हैं दोस्तों, ये किस देश से संबंधित हैं? दोस्तों, ये माइकल शूमाकर जो हैं ये जर्मनी से संबंधित है। दोस्तों, ये जर्मनी से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों आपका क्वेश्चन है, हाल ही में रोहतांग खिलेरी एवं अन्नू यादव ने किस सबसे ऊंची चोटी पर 24 घंटे रुकने का रिकॉर्ड बनाया है? तो दोस्तों आपका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी किलिमंजारो। दोस्तों अभी हाल ही में रोहतांग खिलेरी एवं अन्नू यादव ने किलिमंजारो पर 24 घंटे रुककर एक नया रिकॉर्ड बनाया है। दोस्तों अगर हम बात करें किलिमंजारो की तो दोस्तों यह अफ्रीका महाद्वीप की सबसे ऊंची चोटी है। दोस्तों आपको याद रखना कि यह अफ्रीका महाद्वीप की सबसे ऊंची चोटी है। दोस्तों आपको याद रखना है कि यह किलिमंजारो जो है वो तंजानिया देश में स्थित है। दोस्तों कहाँ पर स्थित है? तंजानिया देश में स्थित है, आपको याद रखना है। दोस्तों इस चोटी की ऊंचाई लगभग पाँच हज़ार आठ सौ पंचानवे मीटर है। दोस्तों आपको याद रखना है कि इस चोटी का ऊंचाई लगभग पाँच हज़ार आठ सौ पंचानवे मीटर है। दोस्तों आपका क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय टीम के कप्तान विराट कोहली जो थर्ड नंबर पर बल्लेबाजी करते हुए कितने हजार रन बनाने वाले पहले खिलाड़ी बने हैं? दोस्तों आपका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए दस हज़ार। दोस्तों अभी हाल ही में भारतीय टीम के कप्तान विराट कोहली जो कि थर्ड नंबर पर बल्लेबाजी करते हुए दस हज़ार रन बनाने वाले पहले खिलाड़ी बने हैं। दोस्तों ये थर्ड नंबर पर बल्लेबाजी करते हुए दस हज़ार रन बनाने वाले पहले खिलाड़ी बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, हाल ही में residential hockey centre of excellence कहाँ पर स्थापित किया जाएगा? तो दोस्तों आपका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी लखनऊ। दोस्तों अभी हाल ही में लखनऊ में residential hockey centre of excellence की स्थापना की जाएगी। दोस्तों आपको याद रखना है कि, कि लखनऊ राजधानी है उत्तर प्रदेश की। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों आपका क्वेश्चन है, हाल ही में शूटिंग वर्ल्ड कप में बिहार की श्रेयांशी सिंह ने वुमेन ट्रैप टीम इवेंट में कौन सा पदक जीता है? दोस्तों आपका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए स्वर्ण पदक। दोस्तों अभी हाल ही में चल रही शूटिंग वर्ल्ड कप जिसमें श्रेयांशी सिंह ने वुमेन ट्रैप टीम इवेंट में स्वर्ण पदक जीता है। दोस्तों यह शूटिंग वर्ल्ड कप दिल्ली में आयोजित किया जा रहा था। दोस्तों कहाँ पर आयोजित किया जा रहा था शूटिंग वर्ल्ड कप? दोस्तों शूटिंग वर्ल्ड कप ये दिल्ली में आयोजित किया जा रहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दोस्तों आपका क्वेश्चन है, हाल ही में खेलो इंडिया को किस वित्तीय वर्ष तक के लिए बढ़ा दिया गया है? तो दोस्तों आपका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी 2025 से 2026 तक। दोस्तों अभी हाल ही में खेलो इंडिया को 2025 से लेकर 2026 के वित्तीय वर्ष तक बढ़ा दिया गया है। दोस्तों आपको एक बात याद रखना है कि वर्तमान में खेल मंत्री कौन हैं? तो दोस्तों वर्तमान में खेल मंत्री हैं किरण रिजिजू। किरण रिजिजू दोस्तों आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, आपका क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय क्रिकेट टीम के कप्तान विराट कोहली बतौर कप्तान कितने इंटरनेशनल मैच खेलने वाले तीसरे भारतीय बने हैं? दोस्तों आपका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी 200 मैच। दोस्तों अभी हाल ही में भारतीय क्रिकेट टीम के कप्तान विराट कोहली बतौर कप्तान 200 इंटरनेशनल क्रिकेट मैच खेलने वाले तीसरे भारतीय बने हैं। दोस्तों अगर हम बात करें पहले नंबर पर बतौर कप्तान जिन्होंने सबसे ज़्यादा इंटरनेशनल मैच खेले हैं तो उनका नाम है एम एस धोनी। दोस्तों इन्होंने 332 इंटरनेशनल मैच खेले हैं। दोस्तों अगर हम बात करें सेकंड नंबर पे तो दोस्तों सेकंड नंबर पे हैं अजरुद्दीन। दोस्तों अजरुद्दीन ने 200 प्लस इंटरनेशनल मैच खेले हैं और ये सेकंड नंबर पे हैं। दोस्तों थर्ड नंबर पे अब विराट कोहली पहुंच गए हैं जिन्होंने बतौर कप्तान 200 से ज़्यादा इंटरनेशनल मैच खेले हैं। दोस्तों अगर हम बात करें विश्व में बतौर कप्तान सबसे ज़्यादा इंटरनेशनल मैच खेलने वाले पहले खिलाड़ी हैं तो दोस्तों अगर पहले खिलाड़ी हैं एम एस धोनी। दोस्तों ये विश्व में सबसे ज़्यादा बतौर कप्तान इंटरनेशनल मैच खेलने वाले प्लेयर हैं। दोस्तों अगर सेकंड नंबर की बात करें तो दोस्तों सेकंड नंबर पे हैं रिकी पॉन्टिंग, ऑस्ट्रेलिया के कप्तान रिकी पॉन्टिंग, जिन्होंने 324 मैच खेले हैं और एम एस धोनी ने 332 मैच खेले हैं और ये दुनिया के पहले बतौर कप्तान बल्लेबाज हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, आपका क्वेश्चन है, हाल ही में योगासन को खेलो इंडिया यूथ गेम 2021 में शामिल किया गया है। वर्ष 2021 में इसका आयोजन कहाँ होगा? तो दोस्तों आपका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी हरियाणा। दोस्तों 2021 के खेलो इंडिया यूथ गेम जो कि पंचकुला हरियाणा में आयोजित किए जाएंगे। दोस्तों ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। दोस्तों खेलो इंडिया गेम से जो भी क्वेश्चन है ये 2021 की परीक्षाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। दोस्तों इनको ज़रूर याद कर लें। तो खेलो इंडिया से संबंधित कुछ एडिशनल फैक्ट जो आपको पता होना चाहिए। दोस्तों आपको पता होना चाहिए कि खेलो इंडिया का पहला संस्करण जो हुआ था 2018 में कहाँ पर हुआ था? दिल्ली में। दोस्तों आपको याद रखना कि पहला संस्करण हुआ था न्यू दिल्ली में। दोस्तों खेलो इंडिया का सेकंड एडिशन कहाँ पर हुआ था? दोस्तों सेकंड एडिशन हुआ था 2019 में और ये हुआ था पूना महाराष्ट्र में। कहाँ पे हुआ था? पूना महाराष्ट्र में। दोस्तों खेलो इंडिया का थर्ड संस्करण था वो कहाँ पर हुआ था? दोस्तों थर्ड संस्करण हुआ था 2020 में और ये हुआ था गुवाहाटी असम में। कहाँ पे हुआ था दोस्तों? असम में हुआ था। दोस्तों ये बात आपको याद रखनी है। और दोस्तों जो फोर्थ एडिशन है वो हरियाणा के कहाँ? पंचकुला हरियाणा में आयोजित किया जाएगा। तो अगर आपसे पूछ लें कि खेलो इंडिया के थर्ड संस्करण जो गुवाहाटी और असम में हुआ था उसमें किस राज्य ने सर्वाधिक पदक जीते, तो दोस्तों आपको याद रखना है कि उसमें महाराष्ट्र राज्य ने सर्वाधिक पदक जीते। दोस्तों महाराष्ट्र राज्य ने दो सौ छप्पन पदक जीत कर पहला स्थान प्राप्त किया। दोस्तों इतनी सारी बातें आप खेलो इंडिया यूथ गेम्स के बारे में पता होनी चाहिए। दोस्तों क्वेश्चन है, हाल ही में चल रही I S S F shooting world cup 2021 में पदक तालिका में शीर्ष स्थान पर कौन सा देश रहा? तो दोस्तों आपका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी भारत। दोस्तों हाल ही में चल रही I S S F shooting world cup 2021 में पदक तालिका में शीर्ष स्थान पर भारत रहा। दोस्तों भारत ने कुल 30 पदक जीते जिसमें से 15 पदक स्वर्ण थे। दोस्तों आपको याद रखना है भारत ने कुल 30 पदक जीते जिसमें से 15 पदक स्वर्ण पदक थे। दोस्तों अगर आप बात करें सेकंड स्थान पर दोस्तों तो सेकंड स्थान पर रहा अमेरिका। दोस्तों आपको याद रखना कि सेकंड स्थान पर अमेरिका रहा। दोस्तों I S S F shooting world cup 2021 का आयोजन कहाँ पर हुआ था? दोस्तों इसका आयोजन दिल्ली में हुआ था। दोस्तों आपको याद रखना है कि इस शूटिंग वर्ल्ड कप का आयोजन दिल्ली में हुआ था। दोस्तों अगर हम बात करें I S S F की तो दोस्तों I S S F का फुल फॉर्म है इंटरनेशनल शूटिंग स्पोर्ट फेडरेशन। दोस्तों इसका कार्य है कि विश्व अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर होने वाली सभी प्रकार की प्रतियोगिताओं का आयोजन करता है और उसके नियमों और उसकी देखरेख का पूरा जिम्मा ये I S S F के द्वारा होता है। दोस्तों अगर इसके मुख्यालय की बात करें तो दोस्तों इसका मुख्यालय I S S F का मुख्यालय जर्मनी में है और दोस्तों I S S F की स्थापना 1903 ईस्वी में हुई थी।
दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में अवश्य बताएं। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों वीडियो को देखने के लिए आपको धन्यवाद।